हेलो दोस्तों आज हम बनाएंगे बेसन की एकदम चटपटी और मसालेदार सबजी तो चलिए फटाफट से सुरू करते हैं वीडियो पसंद आये तो एक लाइक जरूर कर दीजेगा तो ये एक बाउल ले लेंगे और बाउल में हम एक कब बेसन डाल रहे हैं उसके बाद हम क् इसमें जीरा डाल लेंगे आधा चम्मच के करीब और उसके बाद इसमें थोड़ा सा हमने अधरकर लासुन को ग्रेट कर लिया था वो डाल देंगे नमक डाल लेंगे तो नमक ज्यादा नहीं डालेंगे थोड़ी कमी रखेंगे नमक को उसके बाद आधी चम्मच हल्दी प पाइवे, और थोड़ा सा थोड़ा सा थनीया पाओडर डाल लेंगे हम जो भी तेल दाल लेगा उसके तेल डाल दिया है उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से मिकस कर लेंगे तो ऐसे उंगलियों से अच्छे से मसलते वे और इसे बड़ी असा मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कहीं कहीं मसाला न रहे और जो हमने अद्रक लसुन का पेश्ट भी डाला है वो भी अच्छे से पूरे बेसन में मिक्स हो जाए तो ऐसे ही मसलते वे कुछ सेकिंड के लिए हम न जहें ुधाल में मुक्त पाना से जिएा सेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे इसमें थोड़ा थोड़ासा पानी डाले में तो ज्यादा इसको रखना एसे शेथा इसको लिवे और थोड़ा सब्टमन ही मुदु झाल थूश्आ पानी जो हमी पिक्त श्यामत डालाई स्व और इसको छोटे चोटे पीस ऐसे करके निकाल लेंगे, तो यह आप देखें, एकदम गोल हमें नहीं बनाना है, तो ऐसे ही निकालते वे, तो इसको डो को बिल्कुल भी गीला मत कीजेगा, तो हलका ऐसे ही रखेंगे, हाड़ सा, और उसके बाद ऐसे जैसे यह बेशन की तो यह आप देखें, ऐसे करके, और यह बढ़िया से बनके तयार हो गए है, उसके बाद चलते है गैस की तरफ तो इधर हमने थोड़ा तेल रख दिया था कड़ाई में करम करने के लिए, तो एक एक करके हम इसमें डाल देंगे, गैस को मेडियम पे ही रखेंगे, और सारी हम एक ही बार में डाल देंगे ऐसे करके, तो मीडियम फ्लेम पे हम इसे अच्छे से भून लेंगे, तो यह आप देखें, सारी एक ही बार में आ जाएंगी, तो बहुत ही टेश्टी बनती है, यह सबजी आप एक बार बना के ट्राय जरूर कीजिएगा, एक बार बनाएंग उसके बाद थुढ़ा फ्राय हो जाएंगे, तभी हम इसको उलट-पलट करेंगे, तो ऐसे करके और बढ़ आसा इसे सेख लेंगे, बढ़ आसा फ्राय गर लेंगे, तो यह आप देखें, बढ़ आसा कलर आ गया इसमें, अब हम इसे निकाल लेते हैं, थोड़ा सा रोक ले और उसके बाद इसे निकाल लेंगे तो गैस को हम क्या करेंगे हमने गैस को बीच में थोड़ी देर के लिए बन कर दिया था तो तेल थोड़ा थंडा ही है तो इसमें आधी चमच जीरा डालेंगे जीरे को थोड़ा चटकने देंगे उसके बाद हमने दो प्याज मीडियम का लिए थे तो इसको डाल देंगे और इसको प्याज को भून लेंगे तो कैस को हम लो और मीडियम के बीच में ही रखेंगे और इसे बढ़ी आसा बहुन लेते हैं ऐसे करके ताकि इसके जितने भी लच्छे हैं वह भी खूल जाए और यह प्याज को एकदम ब्राउन करना कि आशके प्याज माने था बहुन लेंगे तो यह आप देखे यह फीयाज को हमने प्यास को इ powin लिया तो थोड़ा 11 खुट लिया था अध्रक लसुन थोड़े लिए तो इसको डाल देते हैं, और इसको हलका सा भून लेंगे इस तायम पर ज्यादा नहीं भूनेंगे, क्योंकि हमने पीश रखाया तो जल जाएगा उसके बाद एक टमाटर हम डाल देंगे मोटा मोटा गट करके, और उसके बाद क्या करेंगे नमक डाल लेंगे स्वात के अनुसार आधी चमच हम हल्दी पौडर डाल लेंगे आधी चमच लाल मिर्ची पौडर डाल लेंगे और आधी चमच धनिया पौडर डाल लेंगे और इसको mix कर लेंगे अच्छे से और थोड़ी देर कुछ सेकिंड के लिए मसालों को भी इसी के साथ बूहन लेंगे ऐसे करके तो गैस को इस टाइम पे लो रखेंगे क्योंकि एक दम से मसाले जल जाएंगे तो ये थोड़ी देर के लिए हमने इसे भून लिया है. उसके बाद क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी डाल लेंगे इसमें. तो आदी कटोरी के करीब हमने इसमें पानी डाला है. और इसको हम ड़क के रख देंगे. तो 5-6 मिनट तक हमने लो फ्लेम पे इसे पकाया है तो 5-6 मिनट हो गए है यह आप देखिए मसाला एकदम बढ़िया सा पन के तयार हो गया है आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सािज गाया है तो पख गया है तो इसके बाद हम क्या करेंगे थोड़ा गरम मसला दाल देंगे तो मसाले आप कोई और भी अगर पसंद करते हों तो वह भी आप डाल दीजेगा तो इसको क्या करेंगे थोड़ा पानी हम इसमें डाल देंगे तो एक कटोरी पानी हम इसमें डाल रहे हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ऐसे करके तो इसे बड़ी आसा मिक्स करके और गैस को मीडियम पे कर देंगे और इसे एक उबाल आने देते हैं तो यह आप जो हमने बढ़ियां फराई करी थी वह हम इस टाइम पर डाल देंगे और इसको अच्छे से मीट्स कर लेंगे ऐसे करके तो आप देखने में ही देखिए कितने टेश्टी लग रही है सब्ची खाने में तो बहुत ही टेश्टी होती है तो यह अब हम फिर से क्या करेंगे कि तीन-चार मिनट के लिए हम इसे ढख के रख देंगे अलो फ्लेम पर पकाएंगे इसको तो यह आप देखे कितनी बढ़िया से एक तम बढ़िया सी पक गई है तो अगर आप ज्यादा पानी चाहते हैं तो आप पहले ही थोड़ा पानी डाल दीजेगा या फिर आपको सूकी सब्जी चाहिए तो थोड़ा पानी कम डाल लीजेगा तो अपने हिसाफ से आप पानी कम ज्यादा कर सकते हैं तो आप देखे सब्जी हमारी बिल्कुल बन के तयार हो गई है तो यह आप देखे कितनी टेस्टी लग रहे है देखने मे खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है तो अब हम क्या करेंगे गैस को बंद कर देंगे और उसके बाद आपको सर्फ करके दिखाते हैं तो यह आप देखे हमारी एकदम टेस्टी सी सब्जी तयार हो गई है थैंक यू झाल